अहाँ देवन क्या कहना चाहते हैं, आईए सुनते हैं, खुद उनकी जुबाली पाहने के लिए आशु खाना पीना चोड़ कर दर-दर भटकने की, यही सजा मिली है मुझे, तो मन में दुख नहीं होगा, तो ने का मन नहीं करेगा, खाने के समय सब एक साथ बैठते हैं, पर खाने के बात मुझ फेर लेते हैं, क्या यही इजब देते हैं, आज कल के किनेता लोग भी आधे राज्य को बेच कर उसका पानी पी गए, आज मेरे और आज के पास पीने के लिए किसी नदी का साप पानी तक नहीं है, उपर से वो लोग पानी दो, पानी दो ऐसा चिला चिला कर गाना गा रहे हैं, अरे होगा तो देंगे ना हम लोग, उपर से मैं के सारे इल्जामों का जवाब देने के लिए मैंने पाटी बनाई है, ये मेरी पाटी नहीं है, आपकी पाटी है, यह हम सब सब विमानिक करनाट क्यों की पाटी है, मेरी उमर जरूर हो गई है, लेकिन अब भी मेरी हटियों में दम है, लडूँगा, जीतूँगा, और कि अवाटी है, लेकिन अताटी है, जीतूँ मेरING जीतुशआफा लेकिन खं़जगे तेने के ला गाटी तासाटी पाटी कर देमाटी है, बविमानिक का जीतूपा बनाची है, इह में विरा है, इह हूआँे पाटी है, में अपने का घďुए खालो है, पान्यवानिक जो निया दल पनाया उसी दिन वो आदमी मर चुका था हमारे लिए, इसलिए इसका संस्कार किया जब वो आपके पक्ष में थे, आपने उन्हें को इज़त नहीं दी और इसी वज़े से वो आपके पाटी को छोड़ कर निकल गए न सर वो खुद नहीं गए, हमने उन्हें धात के मार कर निकाला है क्यों सर? सर उन्हें बॉइकॉट करने की बज़े? चंता द्वारा दिये हुए हक का उसने दुर्पयोग किया करनाटक के तिहास में आज तक कोई मंत्री या मुखि मंत्री जेल नहीं गया बुढ़े बच्चे, नौजवान कारे करताओं को मैंने उसके साथ सिवा कारे में लगाया और लाखों की संपत्ती भी बनवा कर दी ऐसे भस्त लोग हमारे साथ नहीं रह सकते, इसलिए मैंने भगा दिया नरसिमा की? इसका मतलब आपके लिए वो मर गए? मर गया, 100% मर गया तीसरे दिन खीर देंगे, तेरेवे दिन खाना होगा, सब लोग आ करके खालना, ठीक है? चलिया साथ सर, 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 सर अगर उनको इस बात का पता चला तो, वही लोग इनकी परची बना कर बाटेंगे राज नहीं थी है सर लेकिन सर उनकैं बेना आपकी पार्टी जीत पाएगी हमारी पार्टी ही जितेगी हमारे जेत बख्की है तरसिमा जी की टना जी की टना जी की हो टना जी की पार्टी गरीबों की पार्टी है और गरीबों का दुखदर्द हम लोग अच्छी तरह से समझते हैं इसलिए इसी कार्या हेलिकॉप्टर में नहीं आये हम लोग ये कोई सामाने पद्यात्रा नहीं है कि हमारे राष्ट पिता गांधी जी ने अंग्रेजों को भगाने के लिए पद्यात्रा और रुप्वास किया था जैसे अन्ना हजारे ने ब्रश्चाचार को जड़ से मिटाने के लिए भूग हर्ताल की थी उसी तरह मैं भी राजनीती से भरष्ट नेताओं को पूरी तरह से उखार के भेकने के लिए ये पद्यात्रा कर रहा हूँ सर आपको निकाल दिया है उन्होंने निकाला है या मैं खुद निकला हूँ उनका दल बनाने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया है मैंने सिमेंट घोला है पत्थर उठाए हैं चारों तरफ दिवारे खड़ी की हैं और वो भी अपने पैसों से, खुद अपने पैसों से किया ये सब, राजा में निकाल दिया, समुत्र पार्टी के रामा स्वामी क्या करेंगे, वो दिखाएंगे अब, रंजीता माडम, आप तो हेरोईन हो, बॉलिवूड की कुईन, फिर इस पार्टी में आने का करण, राज अगर ये श्री राम है, तो क्या आप सीता है मैडम, ओ माइग गॉड, अगली बार जब चुना होंगे, तो हिंदूस्तान की जनता जरूर मेरा साथ देगी, मैं अधिक से अधिक वोटों से जीत कर पालियमेंट में आऊंगा, और इसकी वज़ा है, इन दस करोड़ लोगों का प्यार, ये लोग जो मेरे साथ हैं, इन ही के वोट मुझे जरूर जिताएंगे, आपके साथ हैं, आपके साथ हैं, आपके साथ हैं, आपके साथ हैं, जै करनाटका, राम स्वरुप जी की, राम स्वरुप जी की, राम स्वरुप जी की, राम स्वरुप जी की, राम स्वर किया एक हार क्यों 살ुका तुम लोगों को हटेच क्षान हणों कर लेकिन आज वही किसान का हुआ अपकते уैं कडैन करन डूसरी तर देखाए तो जा जा इंपर किसानों की जमीन का बचा only मैं अपनी धर्थी रख्षा करने के लिए अपनी जान दे भी सकता हूँ और किसी की जान ले भी सकता हूँ सुनी, आप अपना बीपी ना बढ़ा हो, इधर दीजी मेरे पती, किसान, गरीब और औरतों के लिए जान भी दे सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं, ये मैं अच्छी तरह से जानती हूँ ये आज कल, खाना पिना छोड़ कर, ये सिर्फ हमारे राजय के बारे में हैं सोचते रहते हैं इसके लिए, ये जो मेरा मेक अप है, ये ही गवा है आपके साथ हो रहें, अन्याय को देखकर, मैं कुछ नहीं कर सकती मेरे पती ने आपके लिए आसु बहाए, रात भर होए मेरी शादी की साड़ी से, उन्होंने फासी का फंदा बनाया और फैन से बान कर, मेरे पती फासी पर लटक गए वो तो अच्छा हुआ, कि उस वक मैं आ गई और मैंने उन्हें बचा लिया आप जानते हैं, इनका वजन इतना था, कि छट से पंखे की साथ नीचे आ गए और बच गए सब की लिए जान देने वाले, ऐसे नायप को जिताना आपका कर्तव्य भी है, और आपके जिम्मेदारी भी क्या कहने हो हाँ जरूर जितेंगे, और जरूर जितेंगे, आप जरूर जितेंगे अरे एक दिन छोड़कर चल पानी आता है और आगे अरे मेरे पतिने तो इक हप्ते शेंगर आई अरे, इस पानी की इंत्जार में मैं एक हफ्ते से én फेक्तरी भी नहीं गई हूँ नमस्कार नमस्कार आप सभी को मेरा नमस्कार बेंजी कैसे हैं आप लोग जोटे मुटे काम के लिए फोन करते हो यहां सब पानी के लिए परेशान है तो एक रुपए नहीं है तुम्हारे पास फोन करने के लिए मैंने सोचा था कि फोन करूं लेकिन लगा कि आप बुरा मान जाए कि नैं क्यों बुरा मानूंगा देखो इन सब के चेहरे कैसे मुर्जा गये हैं पानी के बिना मैं समाज से वक हूँ यह मेरा धर्म है इसलिए मैं खुद यहां पानी लेकर आया हूँ इन सब के लिए जाए पानी चाहिए ले जाए यहां पर पानी नहीं आया इसलिए आप खुदी गर लेकर आगए इलेक् शनियुस reiter क्यें आप लोग हल्त समझ रहे हमारे पास 12 रता नहीं होगी तो कौन देगामें बोलो जंता ज्यों कुछ में मागेगी हमारी पार्टी उन्हें वो देगी। समाने जनता की हालत मुझसे देखी नहीं जाती। चावल के लिए कतार, चीनी के लिए कतार, पैट्रोल के लिए कतार, आप पानी के लिए भी कतार लगानी पड़ रही है। देख लो, और कितने दिन चलेंगी ये सारी समस्या हैं, बताइए। सर, दस साल पहले जब आप पार्टी में थे, तब आपने कोई उपाय क्यों नहीं किया। मैडम, ये पानी का टेंकर कौन लाया है। मेरी पार्टी मेरी। वो सरकार एक टेंकर भी नहीं भेज पाए इन पब्लिक के लिए। 400 समस्याओं का समधान कौन करेगा। हम लोग, हम लोग करेंगे समस्याओं का समधान। अगर एक शब्द में कहूँ, तो हमारी पार्टी काम की पार्टी है। अमा, इनको गलत मत समझेगा, असल में इनके दाथ गिर गया है ना, इसलिए नहीं बोल पाए। हमारी पार्टी का नाम है काम देनू पार्टी। काम देनू पार्टी। सर, इस चुना में आपको कितने सीटे मिल सकती है। पूरे 224 शेत्र में से 24 शेत्र को छोड़कर हम पूरे 200 शेत्र में जीतेंगे। आप इतने विश्वास से कैसे कह सकते हैं सर। बी बी टी तो टूट चुकी है। प्रजा का बुरा हाल है। टाइटैनिक जरूर डूबेगा। ये सब आपको पता ही है। इसलिए हम 200 सीटे जरूर जीतेंगे। बाकी 24 सीटों का क्या। स्वतंतता वतंतता पाटी वाले जैसे लोग आपस में बात कर लेंगे। देखिए अगले महीने हमारी रैली में जरूर आना मैं आपको इन्वाइट कर रहा हूं। जरूर आना, आएएगा जरूर आप लोग, जरूरूर। हाँ हम आएंगे गंगाधर जी, जरूर आएंगे। पहले आप जीतिये तो सही। दर्शको इस बार के चुनाव में पांच महान दावेदार नीता खड़े हुए हैं। इन महान दावेदारों के साथ ही बहुत शांत स्वभाव के हमारे पिछले मुख्य मंत्री श्री विश्वनाज जी भी खड़े हुए। जयो! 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 ये अपने समय के सबसे साफ और बेदाग मंत्री के नाम से जाने जाते हैं। इन्होंने लोगों के भलाई के लिए बहुत से अच्छे अच्छे काम भी किये हैं। आज भी वो अपनी कार का इस्तेमाल करते हैं, अपनी गारी चलाते हैं। क्योंकि सरकारी गारी का इस्तेमाल करना उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है। है लेकिन इन सब के बीच में विजए कि माला किसके गले में पड़ेगी ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा है जैओं! जैओं? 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 हमस्कार सर इस बर election के टिकट वो तुमें नहीं हमें देंगे हमें अरे ऐसा कैसे हो सकता है हमें मिलेगा टिकट बिल्कुल नहीं मंत्री जी सभी candidates इंतिजार कर रहा है ना हाई कमांड से आई हुई लिस्ट को सिधे पर दिजे ना रामनगर से केशव ही उम्मी द्वार होगा केशव जी की जाओ अर्द्यक्य जी ये लिजी कितना लाया है तु पूरे तीन करोड ये क्या सब्जी मंडी समझ रखाए क्या इतने पैसों में तो मैं तुझे नुनसी पार्टी की टिकेट भी ना दू नेता जी आपकी पार्टी की मैं 20 साल से सेवा कर रहा हूँ मुझे इटिकेट मिलेगा सोचकर मैंने हर जगे पड़चे भी बटवा दिये हैं अरे भाई पाच करोड के लिए क्या रो रहा है एक बार जीत गया तो 300 करोड कमाएगा और तू 3 करोड के लिए रो रहा है तो दूंगा ना लो लो ना नमस्कार नेता जी चलता हूँ इस बार राजनगर से रमेश कंडिडेट है मैं लड़ूगा ये कहा था आपने पिछली बार तो एक भी वोट नहीं मिला था तुम्हें मैडम ने कहा है कि तुम्हें टिकेट ना दी जाए ठों कितना पैसा लेकर आयो आज करोड क्या भाई जो मांगो के वो दूँगा आपने मुझे टिकेट जो दिया है रात को कुछ बोलते हैं और दिन में कुछ तुम्हें टिकेट मिली है अध्यक्ष बेलगाम का टिकेट मुझे दो को यह कहा था ला तो पहले से बहुत क्रिमनल केस है रहे तुझे टिकेट देने के लिए हम लोगों से आज तक तुम बहुत फाइदा उठा चुके हो पर तुम्हारा लालत खत्म नहीं हुआ पार्टी के लिए दिल से काम करने वालों को छोड़कर इस जैसे कुंडे मवालियों को टिकेट डेकर पूरे राजी को खराब कर रहे हो तुम क्या बात कर रहा है तुम लोग इंसान हो यह राक्षस पार्टी को भगवान की तरह पूजा जाता है तुम लोग याप पागल कुतों की तरह लड़ रहे हो एक-eक की चमड़ी उधर दूगी भघो यासे अ कि अले तेरा जग्रम तो फिर पाटी का पैसा खाने के लिए हुआ है अरे मेरे बदन से निकले हुए गंद के समान है तुमारी ये पाटी तु मुझे नहीं चाहिए तुमारी ये पाटी दूसरी पाटी मुझे बुला रही है उनसे हात अप शुरू करो कौन आता है सामने अब देखती हूं वह सूपर वेरी गुड महेश वेरी गुड पब्लिसिटी बहुत अच्छी की है तुमने यह सब बैनर है ना यह बड़े बाजार के लिए यह दूसरा रायपूर के लिए यह दूसरा बैंगलो सिटी के लिए और यह देखे रायचूर के लिए कहा मर गया था अरे आपके मरने का टाइम आ गया है अरे जैसे बिना मुर्गा के मुर्गी अंड़ा देती है ना वैसे ही नंददास ने आपके अपोजीशन में किशन को ख़़ते हैं वह आपको ही बोड़ देंगे उस किशन को नहीं आप ही जीतोगे नरसिमा जी के जेख अपनों उस्तरवादी प्रकाश को ये चुना उसके पीछे का कोई और कारण है क्या जी है बिल्किल आपके बारे में कुछ बोल रहा है किशन दासूर्गे बस उसी को हराने के लिए मैंने इस कुरुक्षेत्र को चुना है और मैं अपने दल को जरूर जीताऊंगा पर वो तो अपसे जादा सीनियर और बल्वान है पार्टी के लोग तो उन्हें बी बी पी का खंबा भी बुलाते हैं इस पर आपका क्या कहना है मेरे सीनियर राज रिती में कब सीनियर टी जुनियर टी आ गया सर्वाइवल अब द फिटनेस जिसमें योगता ह लाइगा और लड़ेगा और जीतेगा फिर भी नरसिमा जैसे विक्ति के सामने आप जीतेंगे ऐसे आप कैसे कह सकते हैं तेखिये परिक्षा में जाने वाला हर विध्यारती पास होगा यही सोच करो जाता है वैसे ही मैं भी खड़ा होँwnगा जीतूँँगा अपने दल को गददी पर आये तो आपके दल ने क्या किया था आपके दल के लोगोंने कर्नाटक के इर्द-गिर्ध, हजार गरीब किसानों के जमीन को हतिया कर उसी जगह पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना चाहिए यह आपकी पर्टी का मानना था कि यह आप लोग उन्हें जिद कि थी क्या यह गरीब्लों के साथ यह नहीं था क्या आपकने रोजी और बोलते हो कि उद्योग लगाया? देखिए, मैं क्या बोल रहा हूं, वो तो सुनिए छोड़िये, वो सब छोड़िये, मिट्टी को छोड़िये मुद्दे पर आईये करनाटक की जंता को आप मिट्टी के रास्तों को सिमिंट के बनवा और देंगे क्या ये जन सामाने लोगों के साथ घलत नहीं हुआ? कौन सा राज्य सेवा का काम किया है आपने? ये सब राज्य सेवा की बात आप नहीं बोल रहे हो, वो नर्सिम्भा आपसे बुलवा रहा है, उसके क्या उकात है आपको पता है, उसका चरित्र कैसा आप जानते हैं? बोलिए ना, ताकि जनता को भी पता चल जाए उसको चरित्र कैसा वो सिर्फ एक साधारन बस क्लीनर था सडक छापने ताओं को दारू पिलाता था, उनके साथ बैठता था, उनके तलवे चाड़ता था, उनसे उल्टी सीधी बाते करता था और उनकी बाते मोबाइल में रेकॉड करके हाई कमाड को सुनाता था, उसने एक मरतन धोने वाली को पटा कर रखा था आपको बरतन धोने वाली बोल रहा है वह इतना ही नहीं वह यहां तक कैसे पहुचा आपको पता है वह बरतन धोने वाली आउरत है उसका भाई राजन उसको यहां तक पूछाया अजी यह क्या बोल रहा है नर्सिम्हा के यहां तक पहुचने के पीछे वो राजन की काली कर्थूत है ऐसे सड़क्षाप कुंडे लोग सरकार चला रहे हैं ऐसे लोगों को विदान सभा में बिठा रखा है तालीबान में करते हैं ना ऐसे लोगों को बीच चोराहे पर लाकर सरे राम फासे पर लग का देना चाहिए ऐसे चोर लोगों को जिन्दा छोड़ दिया तो देश में ऐसे यह राजेक्ता फैलती रहेगी इसलिए ऐसे चोरों को मार डालना चाहिए तबी देश में श्ञांती रहेगी जंता रोटी खा सकेगी सुदर्शन इस कार पर जो जंडा लेरा रहा है न ये जंडा दिल्ली में लेरा यही मेरी इच्छा है वो नरसेमा की कहानी तो खत्म हो गई आपने टीवी पर उसकी आउकाद दिखा दी मेरे पास कितना दिमाग है उसे ये पता चलना चाहिए बस भाव्य भारत पार्टी इस बार तो जीत कर ही दिखाएंगे हम ही जीतेंगे हाँ राट इजस जीत कर थे हाँ और गजस बातना लुलव भाःएंगे हए वे सराइगे हाँ पारल पार्ट będाल पार तो बाट है वे सकि आग कार हो ëत्लू वे वे सकिस क्या करे को वमने मृमने मृमने है तो कर द Georg जो तुम कर रहे हो ठीक नहीं है तुम्हें मेरे बारे में पता नहीं है अब है तुम गलत कर रहे हो नसी में गलत किया है मेरे जीजा जी की पुरानी कहानी पूरे करनाटक के सामने गर्व से सुना रहा था न मेरे जीजा जी के सर पर एक मक्खी भी बैठ जाए तो मैं लाश्य पिछ़ा देता हूँ और उस पर तुम मेरे हमें我說 सामने ख़डओगे इतनी हिम्मत है तुझ में हाँ है हिम्माद खड़ा होंगा और तेरी पाटी को तोड़ूंगा इस चक्रव्यू को तोड़ने की हिम्मत अभी मन्यू में भी नहीं थी और तू क्या सोचता है जीच जाएगा और वो भी सिर्फ बाते करके हां डरा रहा है क्या राजनीती में डराने से काम न जून करके तू ऐसे खड़ा है जैसे तुने कुछ किया ही ना हो तूने देखा क्या तूने किसी ने देखा तू ऐसा क्य'T गर रहा है तोने खुं किया ऐसा किस ने कहा तूने कुछ lang किया सुनने में आया कि इधर लफड़ा हुआ है इसलिए हम आये हैं वगर इधर कुछ भी नहीं हुआ है आप जाए जाए नहीं है चुप रहना आप अप करिश्टा भया करिश्टा भया करिश्टा भया आप हम सब को छोड़ कर नहीं जा सकते हैं एक अच्छा नेता में जोड़ कर चुका है चुनाओं में खड़े होगे तो माल डालोगे क्या इस खून का जवाब मैं जरूर दूंगा प्रजा की नेता किश्टा राओ के खून के आक्रोष में उनके तल के लोगों ने पूरे शहर में नकाबंदी करती है और बसों में आग लगाती है यह दंगे चार और फैल चुके है उनके लोग हैटी रुखने का नाम नहीं ले रहे हैं यह दंगे कब रुखेंगे किसी को कुछ नहीं पता बताए मैं क्या हुआ आपके बेटे के साथ इन लोगों की लड़ाई में मेरा बेटा फंस गया और इन सब में उसने अपना पैर खो दिया मेरा बेटा हमारे कहांदान में इगलाता कमाने वाला था अब यह काम पर नहीं जा सकता यह हमारे साथ कैसा अन्या हुआ हुआ हम जिंदगी में क्या करेंगे कुछ पता नहीं दो दलो के आफसी मदभेद में आम जन्ता का बहुत नुकसान हुआ है अठारा लोग जखमी हो गए है दो की मौत हुई है और बागियों को अस्पताल ली जाये जा रहा है काफी नुकसान होने की कारण हर चके कर्टू के एलान कर दिया गया है इससे जन्ता और सरकार को बहुत नुकसान पहुचा है चारो तरफ पुलिस का पहरा है धारा 144 लागू कर दी गई है बंद की वज़े से काफी लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है वेलकम मिस्टर विश्वनात प्लीज कम थेंक यू सर प्लीज टेक यू सीट बैठिये बैठिये क्या लें गया चाय काफी हमारे राज की स्थिती देखी जाए तो जहर पीने जैसा लगता है आप थोड़े परेशान नजर आ रहे है कहां पहुँच गया है हमारा राज्य सर खुद के स्वार्थ के लिए आपस में लड़कर लोगों का नुकसान करवा रहे हैं सर इधर उधर आग लगा रहे हैं तोरफोर कर रहे हैं दंगा पहला रहे हैं सर कहीं हमारे राज्य को गुंडा राज्य कहकर संबोधित लाग घरे सर इस बात का डर है मुझे हमारे जमाने में विधान सभा एक मंदिर के समान था वहां आने वाला हर एक राज्य नेता सफेद कपड़ों में पन्लित समान हुआ करता था देश को चलाने वाले का मन साप शुद्ध स्वच्छ और पवित्र होना चाहिए परन्तु ये लोग सफेद कपड़ा पहने हुए छल कपड़ करके इस सफेद कपड़े पर भी दाग लगा दिया ना किसी भी राज्य नेता में विध्या नहीं है अपनी बुद्धी नहीं है राज्य कैसे चलाएं ये मालूम ही नहीं है राज्य करना मतलब एशो और राम के जिंदगी समझ बैठे हैं ये लोग करनाटक ऐसे निकम्मे लोगों के हाथ में बरबाद ना हो जाए इससे पहले कुछ कीजिए मदद करिये सर्थ राज्य के पहले मंत्री होने के नात्याप प्लीज डू सम्झिंग तो सेब दिस स्टेट एंड देमोक्रेसी ओफिसर्स हमारे देश के हितिहास में पहली बार करनाटका में छेचे पार्टिया एक साथ चुनाव लड़ रही है जिसकी वज़े से वहां की पॉलिटिकल इस्थिती और लॉन अडर की इस्थिती बहुत बत से बत्तर हो गई है ऐसे में हमें एक ही काम करना है कि वहां पे शांती पूर्ण चुनाव हो सकते हमारे करनाटक गवर्नर ने राश्पती साहब से रिक्वेस्ट की है कि वहां पर कोई अच्छा और सीनियर ओफिसर भेजा जाए आप लोगं की नजर में कोई अच्छा ओफिसर है तो प्लीज बताईए सर आइधिंग टमिर नाडू रागवन इस बेस्ट परसन वाट वाट रोबोरियो सर रोबोरियो सर रोबोरियो गुट परसन बड़ाइधिंग परसन तो मैंटें लोग और अच्छा देकर जिसने वहां पर शांती पूर्वक चुनाव करवाए आइधिंक इस व्काम के लिए ये वन अन अल्ली आमें थादीक आपिसर इंडरा इसथर्ड़ाइधिंग परसन सर्थ कर दो कर दो क्या देंगे आप वर्क मोर टॉकलेस बोलेंगे सो फर्स प्लीज अलाव मी टू वर्क तब मैं क्या कर रही हूँ वो आपकी समझ में आ जाएगा फिर क्या पूछना है ये भी समझ में आ जाएगा थैंक यू प्लीज कर दो कर दो आपकी समझ में आ जाएगा झाल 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 अबाताई पागज लो बाताई पताई पता हमा टार्फ लोड़ों सतना हम जाज़ इसाव सतना हम जार आरे विया टुड़ लोगा! वाप! अब चोख अब्स हमें अब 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 हमें के दो जा से हुआता है कर तूपए innovation कर फूपकर रिप हैंreiben हैं हैं है येड़ कि कम जाथ येड़ येड़, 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 येघ़ क्सुर्स इब अफ तरeger करते हैं हुआ है इस्पेक्टर तू नहीं जानती तूने किसको पकला है मैंने अच्छे अच्छों को मौत के काड़ोदा दिया तू चीज ही क्या है मुझे छोड़ दे तुझे आखरी बार कह रहा हूं अगर मैं अपनी पर उत्रीतो तो तेरा सामराद जहिल जाएगा अगर क्रिमिनल मेरा इतिहास पड़ेगा ना वो अगले जनम में मर्द बनकर पैदा होने के लिए भी सोचेगा तूने मुझे पंगा लिया है सोच ले वेल्कम टो दे लेजंडरी आफिसर आइम सो हैपी तो सी यू इन पर्सन थैंक यू सर इन फैक्ट मेरी बेटी आपकी बहुत बड़ी फैन है हार्ड कोर और लड़कियों के लिए तुम्हें एक आदर्श हो यह जानकर मैं बहुत खुश हूँ इंदरा सर आप मेरी तारीफ को ज्यादा ही कर रहे हैं देखिए ऐसा ही बोलना है तो बहुत सी लड़किया है उन में से तुम अलग हो थैंक यू सर करनाटक की अभी की हालत तो तुम्हें पता ही है देखो इंदरा तुम किसी भी डिपार्टमेंट में जाकर जो पोचना है पोचो जिसे गिरतार करना है करो इंट्रोगेट करो एरेस्ट करो नोबड़ी विल स्टॉप यू फाइनली इट सुट बदा सेफगार्ट दि ला एंड अडर अडर अब द स्टेट कल से चुनाव शुरू हो रहे हैं और देखो इस राज्य के इतिहास में आज तक निश्पक्ष चुनाव कभी नहीं हुआ है लेकिन मुझे तुम पर पुरा विश्वास है तुम सब समाल लोगी सर, सूरज 12 घंटे रौश्णी देता है पर मैं इस राज्य के लिए 24 घंटे रौश्णी बन कर खड़ी रहूँगी यहां की लोगों पर एक भी आच नहीं आने दूँगी यह मेरा वादा है इस राजनेता लोग देश के अंदर ही रहकर हमारे देश को लूट रहे मुझ पर मेरा परिवार निर्भर करता है वरना इन लोगो बीच बाजार में लेदा कर मार दो लेकिन हम लोग अपनी सीमा लांग कर अपनी मर्यादा नहीं तोड़ना चाहते हैं मैडम हमारी धान की बोरी ठीक से बिक नहीं रही तुम्हारे चुनाव से हमें क्या जाओ amiga बड़े आए इलेक्शन इलेक्शन करने वाले हो गया तुम्हारा इलेक्शन जाओ यहां से खाधी के कपड़े पहन कर वो हमारे देश के साथ बलातकार किये जा रहे हैं एक भी इंसान दिखा दो जो सही हो मैं अभी आपके पैरों पर गर जाओंगा आपके पैर पढ़ूंगा एक पर दिखा दीजिए वाइट यूनिफॉर्म वेरिंग युनच कमाने का दम नहीं है इस बार कोई भी आये वोट मांगने इसी जड़ू से उसके मूँ पर फट फट नहीं बारा ना तो मेरा भी नाम राशी नहीं हा देखी यह है आम जनता की राए पॉलिटीशन्स एलेक्शन्स की बारे में उनकी उपिनियन और ये परिस्तिती पैदा हुई है आप सबकी वज़ा से अपनी रिस्पॉंसिबिलिटीज को अपनी सिंसियालिटी को बेश दिया है आप लोगोंने जो दल आपको भीग देता है उसकी वज़ा से मैडम यह आप कैसी भाशा इस्तेमाल कर रहे हैं? वो जो सबकी समझ में आ जाए उसी भाशा में बात कर रही हूँ यहां मौझूद हर एक डीसी अपने इलाके के सीम के सामने ही अपने अधिकार का उप्योग करें अधर्वाइस मैडम हम कुछ भी कर लें लेकिन उनके सामने हम जीरो ही रहेंगे जीरो नहीं मिस्टर रविंद्रनाथ हम चक्र जैसे हैं अधिकारी लोगों के चक्र के बिना राज्यकारी लोगों का रत नहीं चल सकता मैडम हम भी अपना पावर दिखाना चाहते हैं पर उपर बैठे लोग छोड़े तब ना पावर पद्वी में नहीं हमारे काम में हैं आपकी इसी सोच की वजह से आज हम सब को ये दिन देखना पड़ रहा है पिश्ली बार एलेक्शन में स्रिफ 57% पोलिंग हुए थे इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन हमें करनाटका इस तरीके से देखना है इसमें जो 224 चिन हैं वो हमारे लिए एक कॉंस्टिट्यूनसी की समान है इस बार करनाटका में होने जा रहे हैं 14th election फिशली बार जो भी गलती हुई वो इस election में नहीं होनी चाहिए वोट बेचना और वोट खरीदना दोनों ही अपराद है National Highway State Highway Railway Station arrange extra security and be alert कोई भी अगर election का रूल तोड़े तो on the spot arrest them and I want all the details of political public meetings got it मैडम हम कितनी कोशिश कर रहे हैं लेकिन चोरी पे कंट्रोल नहीं हो रहा है वैसे लोगों को हटाओ no ID no voting power कोई भी आकर पूछे तो मेरा नाम ले लेना कोई चला रहे लोगर जला लोगर जला काम करा कि आला अरे भाई इस तुरे ट्राइफिक हो जाब है है आला वैसे टेंशन है जा तु इधर से ए तुझे बातकारनी की तमीज नहीं है क्या प्रब्लम है तुझे है क्या प्रब्लम मेरे तेरी से तुझे है क्या है यह सब लोगों को परिशान करके ट्राफिक जाम करके पब्ली को परिशान कर रहे हो कौन हो तुम लोग यह कटाउट बैनेर देखकर पता नहीं चलता हमारे साब का पोश्टर लगा है वो यहां के सी एम है मैडम चार तरफ बैनर नहीं दिखते के तुमको चुपचाप यहां से चली जाओ बरना बहुत भार ही पड़ेगा यहां यहां किसी आरत पर देवी आ गई है ऐसा लग रहा है क्यों दूं क्या भाई दुको है कौन है तू किस पर हाथ उठा रही है मैं कौन हूँ तू जानती है मुझे कौन है तू मैं इस एदिया का कॉर्परेटर हूँ कौन हूँ कॉर्परेटर मैं रूल्स रेगुरेशन के बारे में सब कुल जानता हूँ तूने अपने अधिकार में सो रूल्स देखे होंगे पर मैंने एक ही रूल देखा है वो रूल है वन वे ट्रेफिक एलेक्शन आने पर पब्लिक को और परिशान किया तो ऐसा धोंगी कि साथ जर्म लेने के बाद भी तुम लोग खड़े नहीं हो पाओगे क्या करने की तू जिस समय मैं बोलती हूँ तुम्हारे कान काम करने चाहिए अगर और कुछ काम किया तो उसके बाद तुम कोई काम करने लायक नहीं रहोगे मैं हूँ इंदिरा गांधी नहीं लुक ऑफिसर्स तू अवाइद दूरिंग ताइम अफ एलेक्शन करनाटा का की 30 डिस्टिक के रावडी लोगों को सारे बुरे लोगों को एक साथ इमिजेट अरेस्ट करके बंद कीजिए इस बार के चुना में कोई भी गुंडागिरी ना हो और चुना में कोई भी परेशानी ना हो इसलिए सारे गुंडों को अरेस्ट किया जा रहा है बचना ने भी दिया है इस बार सब को न्याए मिले और चुना में किसी भी प्रकार की कोई भी मुश्किल ना आए इसलिए ये सारे कदम उठाए जा रहे हैं कि कोई बचना नहीं चाहिए ये ऑल ने फिर भी मुच रहे हैं ये ये नहीं चाहिए किसी ओर को भी मैं उठाए इसलिए अधर आए चल जा याजाओ मैं यारओं उप कि इसे इसे आए उप यह क्या तो गुशी चलिया रही है कौन है तू इंदेरा जैसे तुम अरेस्ट करने आई हो ना वो गुंडे नहीं है मेरे दल के कारे करता है उन गुंडों का चेहरा एक सो आठ पुलिस स्टेशनों में वांटेड लिस्क में है शक है तो जाकर पुश लो तुम जो गलती कर रही हो ना उसका जवाब देना पड़ेगा तुम्हें मैं जवाब सिर्प अपने आपको देती हूँ और अपने काम को अरेस्ट करो सबको उसने पांच लोगों का अरेस्ट क्या कर लिया आप उस आफिसर की तारीफों के पुल बांदने लगें हमारे देश में गांधी जैसे महान लोग भी हुए हैं लोगों की भलाई के लिए वो भी ऐसी बाते करते थे लोगों ने सुनी उनकी बात नहीं क्योंकि हमारी चंता है यसी 65 साल से जिस देश को कोई नहीं बदल पाया उसे बदल सकती है क्या वो इंद्रा तैदिली से आई हो या पाकिस्तान से आई हो मैं उसे देख लूँगा जब तक मैं जिन्दा हूँ ये करनाटक आपका है आपकी चपल को सी एम की कुरसी पर रखकर इस राज्यों को कैसे चलाना है ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ वाह वाह मेरे शेर अरे मेरे शेर तुमारे होते हुए मुझे किस बात का डर ए भगवान जब तक इने चपल नहीं पड़े की बुद्धी नहीं आएगी जबाज तरना टक में कदम रखते ही गुंडों को लॉक अप में अंदर करके शे महीने तक उन्हें जमानत न मिल पाए ऐसी धाराएं लगाने वाली तू पहली इलेक्शन कमिशनर है किसी के हाथ ना आने का दावा करने वाली वेलकम अलो मिस्टर यह बिना अपॉइंट्मेंट के आप अंदर कैसे आगा है चलो बहार निकले आखे विनोद यह अपॉइंट्मेंट्मेंट लेकर आएंगे यू जस्ट गो आउट सर बैठिये न मैं हूँ पता है मुझे एंटार करनाटका पॉलिटिकल सिस्टिम को अपने यूगली पर नचाने वाले करनाटका को अपनी जागिर समझने वाले तुम एक्स होम मिनिस्टर नरसिम्ह के साले हो देवी प्रसाद अलियास किंचा पिछली सरकार भी आप लोगों की और आगे आने वाली सरकार भी आप लोगों की सही कहा न पता है, एक सरकार को जीतने के लिए दल को ज्यादा वोट मिलने चाहिए उसके लिए जूटे वोट डालने होंगे, अपोजिशन को पता ना चले इसलिए बूद कैप्चर करने होंगे और अगर कोई बीच में आए तो उन सब को मारना होगा और तुम चाहते हो कि मैं चुप चाप अपना मूँ चुपा कर बुजदल की तरह कोने में बैठी रहा हूँ मैं आपकी मदद करूँगी, ये मैंने आपको डरेक बोला मुझे क्या चाहिए, ये तो आपने मुझसे पूछा ही नहीं मैं आपको क्या चाहिए मैडम, देवहली में जगे चाहिए, शौपिंग माल बनाना है, बैंगलूर सिटी में, बोलिए आपको क्या चाहिए, मैसूर में कॉमर्शियार्ट प्रॉपर्टी चाहिए, बोलिए क्या चाहिए, आधे गंटे में सब करवा दूँगा, आप एक ब भरोसा करके हमें पुरा राज्य दे दिया है, और आपको हमपर भरोसा नहीं है, विश्वास कीजे मैडम, प्लीज, आपको जो चाहिए लिख दीजे, जीजा जी, आपने कहा था हुआ हमारे जाल में नहीं फसेगी, तो देखिए न, वो हमारे जाल में फस गई है, मेरी उस खरीदने वाला चाहिए, जीजा जी, अब ओफिसर हमारे इशारों पर नाचेगी, अरे आप देखते जाहिए, जीजा, क्यों रे, सेल्यूट क्यों नहीं हमारा जानता नहीं, अगली सरकार हमारी है, बहुत पश्टाएगा, यू अर अरेस्ट, हम, फिर से बोल, यू वार भुत बढ़ी है, लिजसर हमारी है, बहुत बढ़ी है, एक बार फिर से बोल, आप खर जा जाओ, जा, जा, यू अरेस्ट, हम, वाज है, जो, चॉदा, आप नहीं है, लोगा, लोगा, चॉदार, टीचर को चाकू मारा, इसलिए तुमें जेल जाना, लोगा, बहुत बढ़ पड़ा उसके बाद भी तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आए तेरी हिस्ट्री मालूम है मुझे जेल को तो तुने अपने घर जैसा बना लिया था फिर अपने स्वार्थ के लिए तुने नरसिम्हा को जीजा बनाया उसकी सरकार बन जाए इसलिए तुने बहुत जुर्म कि किये खुण खराबा किया उसमें तेरी बहन ने भी साथ दिया तेरे जुर्मों की सारी डीटेल शहर के हर पुलिस टेशन में कैद होकर दम तोड रही है तुम्हारी लेटेस डेवलपमेंट किशंदास के खुण से तुमने अपने हाथ रंग लिये दोलिये उसी दिन बिसलरी पानी से अपने हाथ दोलिये थे इन लोगों से ज्यादा तु जानती है मुझे प्रेंट्शिप के लिए सहीर है तु एक बात कहूं तु मेरे लिए वेरी गुड वेरी गुड तु बहुत अच्छी कारे करता है हां ठाटा चल हाँ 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 मत कि अज़ से कि अभी ने पिनन घाल लुग से भहकर दिफ सकतर औरू recommend पूज़ हाचाण हाचाण बैर को हाट हाट जूँ़ कि आहुट हाई मह कि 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 right पंआ कुछत प्रों कि अंग कुछत देन कुछत देन कुछत देन तर बस्क भूली कि अरहा है कि अरहा है टेकिम इंद्रा ऐसा बोलने वाले स्रिफ मेरे माता पिता है मुझे पढ़ाने वाले मेरे शिक्षकों कोई अधिकार है तुझ जैसे लोफर को नहीं तेरे अधिकारों और पॉपलर्टी का मैं पोस्टमाटम करवा दूंगा यह पूरा डिस्ट्रेक मेरे कब से में है पूरा करना चका मेरे कंट्रोल में है टेक हैं ज्टबाब जाल इजय अच्छे कि रूख चाहिए जोड़ गाना है तेरी सब्सक्राइब करें तू कोई भूत समागया क्या तुझे जितना गुस्ता है ना उससे कहीं ज्यादा गुस्ता मुझ में है तेरे भाई को जेल से कैसे बाहर लाना है मुझे अच्छी तरह पता है तब तक के लिए जब जब मन की मुराद पूरी हो कल दो पहल बारा बज के बारा मिनट और बारा सेकेंड पहल आपको अपना नॉमिनेशन फ़ाइल करना है तो मैं इस बार पक्का मंत्री बन जाओंगा न पंडी जी रिशी मुनियों को पहाडों से आपके लिए बुलाया है और आपके सारे दुश्मनों को इस हवन में मैंने कैद कर लिया है यजमान और उस पे शनी को बिठा दिया है मैंने अब मेरी मर्जी के बिना कोई नेता नहीं जीच सकता अब इस वार सियम की कुरसी पर आप ही बैठोगे शुब हो शुब हो विश्यू बेस्टाफ लग्साइंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू नॉमिनेशन अकेले फाइल करने जाओंगा तो लोग बेवकूफ बोलेंगे समझी जैसे आपके पीछे इतनी पुलीस रहती है ना वैसे हमारे पीछे भी जंता रहती है समझी आप तेरा भाशन ज्यादा इस्तेमाल नहीं की जा सकती एजेंडा नहीं पड़ा क्या रूल्स को फॉलो नहीं किया तो मुझे अपनी पावर का इस्तेमाल करना पड़ेगा क्लियर दभाइकल्स पर्चा भर लिया तो जीट जाएगा क्या इस डबल डेकल को अपने साथ रखके तुम चुनाओ जीट जाओगे क्या मैं ही अगला मुख्य मंत्री बनूगा विश्वनाद जी की जाओगे तो ठीक से चल नहीं पाता है चला है चुनाओ लडने ऐसे दस बारा पागल लोगों को साथ मेलेकर तुम मेरे खिलाब चुनाओ लडने चला है किसी गाव में जाकर ग्राम पंचायत की चुनाओ लडने के बदले मैं जीतूंगा और इस राज्य को चलाओंगा ऐसे सपने क्यों देख रहा है तुम में से किसे मारू जी से तुझे बुद्धी आ जाए बोल उसी को मारता हूं मैं जा जाकर भगवान का भजन कर कि ए जयकारा लगा हो रहे जेता जी की जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो सुनिया साब यहां ट्रैफिक इतना जाम क्यों है हमारा जाना बहुत जरूरी है और अगर हम वक्त पे नहीं पहुंचे तो मेरी बेटी के शाधी तूट जाएगी आप हमारी मदद कीजिए सर और अगर ऐसा हुआ तो हम किसी को भी विराजरी में मूँ दिखाने के लायक नहीं रहेंगे सर प्लीज सर हमारी मदद कीजिए ऐसा अगर हुआ तो हम सब पासिपल लटकर अपनी जान देदेंगे हमारी मदद कीजिए सर हमारी मदद अरे उड़िए क्या कर रही है? हें येकी मदद करो ऑज शेट बड़ा अठीतनी हिमद तू मेरी रेली रोकेगा एक लोग मुझे कितना चाहते हैं आपकी वज़ा से जंटा को परेशानी हो रही है क्रपा बाजू में आये सर अरे ये इतनी हिमत मेरे पास आके मुझे काटने की कोश इस इसे गाड़ी में डालकर आग लगा दो सर वाट इस आपको पर्मीशन किस बात की मिली और आप कर क्या रहे हैं इलेक्शन रूल्स भूलकर इतनी भीड़ी खट्टी कर ली ट्रैफिक जाम कर दिया जंता को परेशान कर रहे हैं पुलिस अधिकारी ने रोका तो उस पर हाथ उठा दिया इस टू मच आपको रूल फॉ जिए यए जिए जाम कर दो गडविक आर प्रेशा में तक्र बात कर दे विया बजिए आख्टी बात कर दो आत कर दो सकते जिए डर चिन रडरमम ए्झाली टाजिए टृर्फिक! एमजए टार्फिक! क्ईरी टार्फिक! व्हेचाँ! ए इंदिरा मेरी इजाज़त के बिना तो मेरी इन गाड़ियां को वापस भेज सकती है क्या तुझ में इतनी ताकत है मेरी ताकत का अंदाजा मत लगा चुप चाप यहां से अपने आदमियों को हटा कर रोड डियर कर ए इंदिरा मैं जब नॉमिनेशन फाइल कराने जाओं तो मुझे जनता चाहिए मुझे प्रसिद्धी चाहिए और मुझे पब्लिसीटी भी चाहिए यह सब रोकने बाले तू कौन है रे जनता को परिशान करके अपनी मनमानी से उसे मुसीबत में डालने वाले तू कौन सा करे करता है रे तुमने अगर सच्चे मन से जनता की सेवा की होती तो अगर तुम घर पर भी सोय होते तो भी वोट करके जनता तुम्हें जिता देती इस पवित्र वातावरण को तू खराब करने की कोशिश मत कर चल चुब चाप निकल जाए यहां से वरना गाउं गाउं में भटकने वाली इस्पेक्टर तुझे इतना घमंड है किसे बोल रहा है गाउं गाउं भटकने वाली तुने इस गाउं की लंबाई नहीं देखी गाउं के बारे में तु जानता ही क्या है मुझे गाउं की यादबत दिला किसान के घर पैदा हुई हूँ मैं, अगर मैं आउकाद पे आई, तो तू अपनी आउकाद को भूल जाएगा, मेरे दिमाग को खराब मत कर, अगर ये दिमाग खराब हो गया तो तू कहीं भी दिखाई नहीं देगा, शेर नी हूँ, जूर ही रहना, ह क्या है? आपूओंड़ा अप moves कि भी आपquez तो नहीं हो कि लिप्टे डेराँ, रहन्यार थाओड़ो, एकमान प्रणी ममझ redund, एकृत्सू थाओड कैंपतं सिर्फे कर यडवत्क स्वचा कावड़ो भूड में, समी कि थाओडोड के रहा, और फारॉ Cand Island ले इन्वेरं, कोलो से, कोलो से, बंकान कोलो से मैंच प्यूपनी ही बैक Дुका, ले इन्वेरं, कोलो कि अंधिरा इंधिरा इंधिरा कॉल इसे मैं चुप नहीं बैठूंगा इंधिरा तुझे पता भी एक किस अंदर की है तुने चुप चाप छोड़ दे वड़ना बोटी-बोटी कर दूंगा अभी भी शराफत से हमारी बात माल ले और भाई को चप चाप बाहर निकाल दे वरना पुलिस स्टेशन को तबाह करके भाई को ले जाएंगे कौन है ये ये महात्मा है गांदी है या नहरू है बताओ बोलते क्यों नहीं कोई संथ है देश भक्त है आज तक क्या क्या है इसने देश के लिए जो तुम लोग यहां आगे ये बस एक दो टके का गुंड़ा है इसे बाहर निकालने वाले तुम लोग कौन होते हो एफ आयर फाइल कर दी है अब कोई भी आए इसका भाई बेहन बीवी जीजा साला कोई भी आए उन्हें बोलो कोट में आकर मिले लोग अपको तोर दूँगा बोलने वाला कौन है तू है तू है नहीं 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 मेरे तीन बोलने से पहले ये जगा खाली होनी चाहिए तू नरसिम्हा इस इंदिरा के राज में तेरी कोई वकालत या शिफारिश काम नहीं आएगी कल सुभे कोट खुलने तक समझा टेक ब्रेक क्यों आएगा जल्दी खोओ जल्दी खोलो लेट क्यों हो मैं क्या करूँ भाईया पब्लिक मिलने में देरी हो गई मुझे क्यों मारा आपने पब्लिक प्रोसिकुटर बोलो अरे बाप रहे इधर भी पब्लिक उधर भी पब्लिक इससे थोड़ा कंफीज हो गया था एड़स्ट कर लेगा था हुआ हुआ है है ऐसे क्या देख रहे हुआ चलो बैठों आपर जेल से आयो हो आप पवीत्र हो गए हो जेल से स्नान करके साफ पड़ा पहलो पवीत्र हो जाओगे कोई संथ है देश भक्त है आज तक क्या क्या है इसने देश के लिए जो तुम लोग आगे यह बस एक दो टके का गुंड़ा है जब तक मैं उसकी लाश के इंचेंच टुकड़े करके काटकर इस शहर के रास्ते के कुत्तों के सामने भेखूंगा और कुत्ते उसकी भोटी को खाएंगे तब जाकर मज़े शामती मिलेगी नरसिमा भाई वो मीडिया और जंता की नजरों में भागवान बन बैठी है अगर इस समय आपने कुछ भी किया न तो उल्टा आप ही पीटों को ये बात पक्की है इसलिए सब छोड़ दो मेरे साथ रास्ते पर बत्तमीजी करने वाली को ऐसे ही जीने की सलाह दे रहा है क्या भाईया औरत की ताकत को हमें कम नहीं समझना चाहिए वैसे भी वो बहुत घुस्ते वाली है इलेक्शन पास आ रहा है आप शांत रहिए समझदारी से काम कीजिए भाईया पेट में ठेक से आकार भी नहीं लिया होगा तब से तब से मैं यहां राज़िती कर रहा हूँ किया है उसने नियूस नॉर्थ एस्ट वेस्ट साथ मैं जहां भी जाओं हर एक जगह पर नियूस पर नी चाहिए इंदिरा हमारे देश में अंपर लोग अपना वोट बेचकर उसे खराब कर रहे हैं और पड़े लिखे लोग वोट डालते ही नहीं हैं हमें खाना देने वाला इंसान जहर खाकर मर रहा है इसे बदलना होगा अब आप लोग जाती धरम को भूलकर वोट डालिए अच्छी पार्टी को चुनिए अगर वोट डालते समय कोई भी किसी भी तरह की परेशानी हो तो इमिडियेटली नस्दीक के पुलिस टेशन में कंप्लेंट करें करने जाते हैं तो भगा देते हैं आज तक ऐसा हुआ होगा लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अगर अब भी आपको शिकायद करने से डर लगे तो आप मुझे डारेक्ट फोन कर सकते हैं मेरा नंबर है 999 00 00 887 शहर के अंदर हो तो पांच मिनिट शहर के बाहर हो तो दस मिनिट यह सब खाली बोलने वाले बातो रात को सोने के बाद आप ठोगे इसका भरुसा है ना वैसी हम पर करो पहले भरुसा करो फिर बोलो अी मेन अच्छा ही होगा पूरी तैयारियां कर लिए ना हाँ चलो घर में एक अनाज का दाना नहीं है और आपको प्रचार करना है कैनवास के लिए भाड में गया यह कैनवेस तीन साल से चुनाव में खड़े हो रहे हो कुछ हाथ नहीं आया देखिए ऐसे गुंड़े लोग जब तक चुनाव में खड़े होंगे तब तक आपका कुछ नहीं हो सकता तुम बुरा क्यों मानती हो सच्चाई की जीत एक दिन जरूर होगी जिंद्रा मैडम जब कमिश्णर बन का राइंगी तब उ शन्नो, शन्नो शन्नो, शन्नो पोड़्टो दिलका पोड़्टो दिलका पोड़्टो दिलका पोड़्टो दिलका प्यार की बोली से मैं लव की पार्टी दूँ चुन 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 मेरा दाम सब प्यार से बोली शन्नु शन्नु गोड़ो दिल का, गोड़ो दिल का अबरोब किरानी को गोड़ो दिल का, गोड़ो दिल का मेरे मस्चा दोग को पस्चवानी को पोड़ो, बलमा को, पोड़ो, पिया को, मैं हुँ चलवा, देखलो, शोखताई, देखलो, देखु छूपके, बिजली का, आरू मैं जटका, चादू, पेला छाया, देख्या, जा मिले, प्यार का लेले तू मजा, पार्टी में अब आधि जा, बोड़ो, दिल का, उबरोब के रानी को, बोड़ो, दिल का, मेरे मस्त अदाहू को, मस्त जवानी को, चलवो से अपने, मैं सबको खुश कर दू, प्यार की बहली से, मैं लव की बार्टी दू, ओ, चुन, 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 मेरा दाम सब प्यार से बोले शन्नू, शन्नू, बोड़ो दिल का, उबरोब के रानी को, अरे बस्ते अदा हो को, अरे सुननर सिम्मा, क्या कहा, अरे भाईया, अगर आप पागल कुत्ते की तरह इधर से उधर उधर से इधर घूमेंगे तो उन्हें शक नहीं होगा, क्या तकलीफ है, अरे भाईया, उठे एक बात समझ नहीं आ रही है, वो सलना नटराज मीटिंग करता है, तो हजारों अरे वो फिल्मी हिरोईन को बुलवा कर डांस करवा रहा है, इसलिए सब लोग उधरी घुसरें उधरी, उसकी इतनी वैल्यू है क्या, अरे उसकी वैल्यू के आगे तो दीदी, पानी कम चाय है, क्या बोला रहे, आपकी कसम मैंने कुछ भी गलत नहीं बोला है, हिरोईन की कितनी वैल्यू है, बस यही बताया है, उस अरोट को इतनी ही सब मिलती है क्या, उसे नहीं, जिसकी वो मसाज करती है, सारी हिरोईनों को बुक करो, वो हम सब का मसाज करेंगी, एक्सक्यूज मी सर, अल हिरोईन एक ही पार्टी ने बुक कर लिये, तो अब हम क्या करें, जस् प्रकास, फिक्स कर दूं क्या, एक बंदर है, तो दूसरा उसका थम्चा, अब ब्यवकूफ लगे, और कोई बड़ी हिरोईन लेकर आओ, बड़ा एक्टर लेकर आओ, तो लोग भी आएंगे और पबलिसिटी मिलेगी, सार, आप इन दोनों के बारे में जानते नहीं है, का मैं इसका पती हूं या वो कुत्ता इसका पती है, सेंटर सिटी में एक संदिक आदमी खड़ा है, है हलो, है हलो, है हलो, ए चल हट बे आगे चल, तू, तू, हाम है, हाम है, हाम है, डोन डिश्रमिय प्लीज, ए ए ए अबे ऐसा क्या सीरियस मेंटर सोच रहा है, जो बीच रास्ती में ट्रैफिक जैम कर रख्था, आम जंता को परेशानी होरे, समझ नहीं आ रही क्या, वो भी भाई की समाधी के सा कहां, कहां, सामने देख, कहां, वो है, शिव राजक्मार, ये है, पनित राजक्मार, मैं इन दोने को जानता हूं, एक एक एक्टर बोलता है, सोना को खरिद लो, और दूसरा एक्टर बोलता है, कि उस सोने को अगिर भी रख दो, अब हम सोना खरीदे, या गिर भी रख दे इन सबका एक ही सिलूशन है ये दुनों भाईयों के बीच में खड़ा है इनका बाप उनके बाज जाओगे तो वो तुमें हर समस्या का समाधान दे देंगे चलो चलते हैं वेरी गुड करेक्ट बोल रहे हो एक काम और करो तुम खुझ आओ और ये काम करके आओ क्या है ये जो सिखाय वो भी नहीं कर सकते मेरी तो किसमत ही फूटी है इससे पहले तुम किसी बड़े डिरेक्टर के साथ काम करती थी ति या क्या बात है बहुत बढ़िया शॉट बहुत बढ़िया शॉट सर इस सिनेमा जगत में कादर खान और गविंदा की जोड़ी के बाद आप दोनों की जोड़ी लोगों को पसब आई है शूगर फिरी रेना है या सब को सब्सक्राइब बोलते हो आप दोनों के मुव तो तो नहीं हो लेकिन आप दोनों जरूर होते हैं सर इसलिए मैं आप दोनों का फैन हूं सर तू मेरा फैन है तो मैं फासी पर लाटक जाओं क्या है आप देसे लोगों को मरना नहीं चाहिए सर कम टू दपॉइंट असली बात बता भाई नहीं तो यह गुस्से में आ जाएगा व दो करोड़ रुपए दो करोड़ रुपए दो खोका भाईया शूटिंग स्पोर्ट पे आया हुआ हूं यह बंदर और चम्चे का तो पक्का हो गया लेकिन वो सिर्फ तीन ही मांग रहा है तीन करोड़ रुपए अरे बहुत जादा है मेरा क्या भाईया छोड़ दो कोई कर चला जाएगा अबे क्या कर रहा है सुना तुने बीना मेक अप के ही एक्टिंग कर रहा है कंग्रेचुलेशन डील ओके अरे भाई हमने तो दो मांगे थे तो तिर्फा किसके लिए मांग रहा था दो आप दोनों के लिए बाकी का बचा मेरे लिए इसा था तो हम चार भी इसा नहीं मांग सकते थे या मांग सकते थे यह बता है एक्टिंग कब से शुरू करनी है शाम को एडवांस भेजता हूं सुबह से टेनिंग शुरू ओके यह कैसे होगा भाई अब गदे फोन कर अब फोन दे एक बाद कर लेता हूं नमस्कार सर डिरेक्टर साह बोल रहें क अब मैं ग्यारा दिनों तक सर शुटिंग पर नहीं आपाऊंगा सर मेरे मामा का कोई बेटा नहीं था वह मुझे ही बेटा मानते थे सर इसनाते मुझे ही अंतिम संस्कार करना है सर और मैं सारंग को भी साथ ले जाओंगा अरे सर जब मैं रहूंगा तभी तो वह कुछ कर आप आख ना जब मैं ही नहीं हूं तो मेरे साथ पुजा करेगा तो थुदा पुर्णी कमालें करें ना सर हां ओके ए थेंक जाने अन्यू सार्च अब जालो चलो नहीं है निर्च ने कोमेडियां प्राइन यह नंवर कर दो लो टुनुद्धिजभी है थें जरुन कोमेडि प्रशमा जी की और दंगा वो तो बहुत मसता है इधर आई उन दोनों को तुमारे लिए ही बुलाए गया भाई नमस्ते भाई और मेहनों ज्यान से सुनिए बजपर में हर कोई सोचता ही क्या बनना है डॉक्टर बनना इंजिनर बनना जज़ बनने का सपना देखते हैं लेकिन मुझे एक खास कलाकार बनकर आप लोगों की सेवा करने का मन था और बना धन्यवाद धन्यवाद दूसरी पार्टियोंने मुझे खरीटने की बहुत कोशिश की थी क्या कला को पैसे के लिए बेचा जा सकता है बेचा जा सकता है तुमारी आवकाद है मुझे खरीटने तो कला के लिए हमारे राज में रोड वेज है पर समुद्र यात्रा के लिए समुद्र मार्ग नहीं है अगर आप हमारे नंस्रिमा जी को जिताओKY तो रेल मारगा आएगा समुद्र मारगा आएगा खाअप जाहर में समुद्र मारगा मिल सारों लेकिर उसके बाद मिली ना जब हमें सोथनते मिल सकती है तो किया हमारे शहर में समुद्मार्ण नीवान सकता जहां चाहर वही राहे इस पार्टी की नेता जी नरसिम्मा जी इंसान ही नहीं है भागवान नरसिम्मा जी है कि अगर तिरूपती भगवान को देखना होगा तो मैं तुरूपती नहीं जाओंगा मैं इनके घर जाओंगाव का अगर भर पे नहीं मिलें तो इंकी फोटो को पूझूँगा देखिए जन्ता हमारे घर के भगवान नर्सिमा जी को सिर्फ घर का ही ना रहने देना उन्हें अगर ऐसा करना है तो आप सबको उन्हें वोट देकर जिताना होगा विधान सभा में भेजना होगा अगर जिताना होगा विधान सभा मेरे प्यारे दोस्तों इन सिनमा के लोगों पर विश्वाशन करें ये सब बहरूपिये हैं इन नर्चिमा इन सबका बाप है उसमे राज्य को जलाना इपने करना जैसा समझ लिया है ये लोग बिन पेंदी के लोटे है आज इस पार्टी में मेरी प्यारी जनता यदि इस बार में जीत जाता हूँ तो रैजी की मिट्टी वाले रास्ते पर तारकोल भी छवा दूँगा आपके बच्चों की पराई फ्री, एड्मिशन फ्री, पीने का पानी फ्री, बिश्वी भी फ्री, अरे ये क्या हुआ, अरे देखो क्या हुआ, जैसे इसने बिश्ली मुफ्त में बोला, बिश्ली ही चली गई, देखो, जाके देखो, देखो क्या हुआ, अरे लगता है किसी ने बिश्ली के तारी कार्ट दिये है, एकने हिमत किस की हुई, खान है वहू, इंदिरा, तु किता भी गला क्यों न फार्ड ले, लेकिन मेरे और देने तक इस जगह की बिश्ली नहीं आएगी, रात दस बजे के बात से, नो प्रोसेशन, नो मिटिंग्स, तुम्हें ये रूल्स फॉलो करने है पता नहीं है क्या, देखो बेटी, मैंने आज तक राजनीती में कभी भी कोई भी रूल फॉलो नहीं किया है, चल जाकर बिश्ली चालू कर दे, अरे मैं तुमसे बोल रहा हूँ, देखो, अंधेरी में रहने वाले लोगों को रॉष्णी देने वाला गांधी हूँ मैं, चल जाकर बिश्ली चालू कर दे, कौन है रे महां जाकर तार जोड़ दे, के बी, बी, डबल्यू, एससप, कॉर्परेशन इतना ही नहीं, गवर्नर भी होतो, रूल्स रूल्स ही रहेंगे, इसी वक्त जगा खाली करके चले जाओ, वर्ना अपने जीवन में तु कभी रोष्णी नहीं देख पाएगा, आउट, जगा, गेट आउट, तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं, नमस्कार, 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 कैसी है बेंजी, जए, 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 देख, फ्यूचर MLA गणेश को, तेरी पब्लिसिटी देखकर तो लगता है, कि तु ही जीतने वाला है, मेरा वोड भी तेरे नाम, इतना ही नहीं, सब का वोड तेरे नाम, क्यों दोस्तों, द इस एरिया का MLA तु ही है, चीक-चीक के तेरा गला सुग गया होगा, जाकर चाय पी ले, जा, ओए, क्या है, समझ में नहीं आया क्या, जा, जाना, बोचले, हमने इस एरिया में कोई भी कैनवास नहीं किया है, देख गणेश, ये एरिया मेरा है, इस इलाके में सब मेरे लो मेरा भाई, क्यों ना लाओं, क्यों मेरा मन नहीं करता, कि सब की तरह मैं भी दो साल तक राज करूं, कीजिए, जरूर कीजिए, लेकिन ऐसे गुंड़ागरी करके नहीं, गुंड़ा किसको बोल रहा है, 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 बहुसले, आमें पर येज गवासा है, मराठी मानूस, तो च क्या करेगा, मारेगा, मारेगा, चल मार, मार, मार ना, मेरा एरिया है, मैं यहां कहें मैं लूँ संजलू, चलाट, यहां कोई नहीं आ सकता, छोड़ोगा ने कुझे में, हाथ हो गया, देखिए मैडम, यह हमारे साथ गुंडा करदी कर रहा है, हम समझारे की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन नहीं समझ पा रहा है, यह सब लोग शांती से कैन्वस कर रहे हैं, तो तुम इने क्यों रोक रहे हो, करने दो इने कैन्वस, लेकिन यह मेरा इलाका है, मैं जो तुम आफिसर होगी अपने थाने की तुम मुझे मजबूर कर रहे हो लीगल एक्शन लेने के लिए आप जाकर कैन्वस कीजिए मेरे होते ये कैन्वस करेगा मैंने जाने को कहा ना रुक ए जासी की रानी अगर ये गया तो जाने वाला और भेजने वाला एक साथ उपर जाए इंस्टाल्मेंट में नहीं इंस्टाल्मेंट से तो इंदिना को भी नफ्राख है हुआ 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 है हुआ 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 थाइ कर दो हार! हौज। कर अ नई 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 तक अ नई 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 हुआ है तो और जोदिया में मारेगा, क्यों आखिर क्यों करते हो तुम लोग यह सब, कब तक इसी तरह लड़ते रहोगे तुम, भारत को जब सतंतरता मिली थी तब तो कोई जात्पात नहीं थी, तो अब कहां से आ गई, अपने भाशनों में कहते हो कि भारत एक है, लेकिन जब इलेक्षिन आ जाए, तो जाती तरफ और देश की जंता शांती प्रिया है, लेकिन बुजदिल बिल्कुल नहीं है, जब अन्याय हुआ था, तब कैसे शिवाजी महराज महराश्ट के शेर बने, उसी तरह अगर एक एक इंसान कमर कसकर खड़ा हो जाए, तो वो अपने आप में ही एक शेर है, जब इंसान अच्छा स तुकाता, दास्ट प्रित, व्ल्ड़ बस्त भायजी दर्का अगें शुरू हो जाई है आरा भाई जी हम चर्च में तोड़ी जा रहे हैं यह लॉकेट उतारीए अपने कलेश उतारीए उतारीए मैं तो थपड़ खाएंगे इसे पहनी है पहनी है इसे कि अब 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 आहरा है सर सर यह सब नाटक क्यों सर यह नाटक नहीं यह आंसू है सच मच क्यों हमारे देश में वह सल्वान माइनॉर्टी में हैं लेकिन मैं लेकिन मैं आप लोगों के साथ हूं जैसे हम में अली है वैसे ही आप में बाबा है इस जोटे को तो मैंने यह डालाग सिखाया है नहीं यह सिखा कहा से यह मैं नहीं बोल रहा है गांधी जी ने भी ऐसा ही बोला था अभी तो मैं सोचूं मैं हनुआं जी का भक्त हूं आज मैं उन्हीं के कशम खाकर ये बात कहता हूं कि अगर बुझे अगला जनम मनिशी के रूप में मिले तो मैं एक मुसल्मान मा के पेड़ से जनम लेना चाहूंगा और मुसल्मान बंकर ही पहता हूंगा माइक सामने आ गया तो कुछ भी बखते जाएंगे क्या है तुम्हारी परिशानी क्या है अगले जनम का छोड़िये भाई जी इसी जनम में धरम बदलना पड़े तो आप क्या करेंगे बताएए बक्वास बंकर आज मैं एक और बात बोलना चाहता हूं उन चारों पार्टियो हमारी बढ़ जाएगी संझा हम और आएए गृजियाulars हाये साइंबा बाबा मेरे साइंबा बوبाम aplосमों कि डेए साइंबान दोस्तों कल मेरे सपने में साइबाबा एथ हैं उन्होंने मुझे कहा मैं मारा नहीं हूं तो नर्सिम माके हीड़े में हीवा हुआ हूं आज मैं त जीतेंगे इंटरनाशनल एरपोर्ट बन जाएगा यह लोग कहां जाने की बात कर रहें बताना मुझे लंडन जाने के लिए लंडन जाने के लिए लोटा पकड़ कर जाते हैं ना तो क्या टीशू पेपर है नियूस पेपर हमारे यहां ऑटो रिक्षा कल्प व्रक्ष बनेग भगवान से कुछ मांगो तो मिलता है पर हमारे यह भगवान भीना मांगे इसापी देते हैं तो बोलिए अपने नसीमा जी की मेरी इससे सेटिंग करा दे तेरी गर्दन काटकर तेरे हाथ में बाबा की जैए दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे तोड़ेंगे है द जे तोड़ेंगे तेरी जीतaría गर्देत मेरे कि मेरी हार मांगा सारा नेशनेल जोगरफी यही चल रहा है हम नहीं जोड़ेंगे द चोड़ेंगे तोड़ेंगे हां थाजहा हां हा बदो सेटान बोलो रंगा बोलो भाई स्कॉष पियो ये सब ब्रांड हम नहीं पीते गुरू सिर्फ लोकल लोकल मुझे पता था इसलिए मैं तुम दोनों के लिए लोकल ब्रांड लेकर आया हूं पियो और मरू अच्यार्ण अब इसके साथ थोड़ा चकना दो चकना सोडा मिलेग मिलेगा सब मिलेगा राजन बोलिया उस दिन जब तुने इन दोनों कोमेडियन का नाम लिया तो मुझे थोड़ी शंका हुई वो क्यों और इन दोनों के लिए पबलिक में इतना क्रेश होगा यह दोनों पागलों के सरदार है यह सिम्मा आपको क्या मालूम जब लोंगी ऊ वाजू उपर मोडी तो करनाटक से लेकर कारगिल तक उसी का नाम था हुँ सच सच भाया वाई सिनेमा वालों की पोपुलर्टी और कैपिसिटी क्या आप तुमें पता चल गया ना अगर रास्ते पर एज पार रग ज़े तो सारी जंत भागती है रे मुदू बच्चे तु अब हम तोड़ा हलका होकर आते हैं तब तक इसे यह प्रिएगा एक तुछे ने तुझे आप यह देखो इन दोनों का जो क्रेज है ना उसे हमें कैश करना चाहिए ओक एक इन दोनों का मटर करके वो इस जाम आपोजिशन पार्टी पर लगा दें तो हमें बहुत से सिंपै यह क्या बोल रहे हैं वो कलाकार है भाईया कलाकारों को मारना नहीं चाहिए मलेश भाईया कोई मरे या जीए हमें क्या हमें तो बस आपकी चीज से मतलब है वो दोनों मर गएं आप यह सोचिए शाबाश इन दोनों को मरना ही है समझे क्या आपका काम हो गया भाग ले आधो गई तेरे जक्कर में यहां फ़स गया हूं चल भाग निकल यहां से अरे पर हमने भी तो उससे बहुत सारे पैसे लिये हैं अरे लिये हैं तो क्या जान दे दू है मैडम को फोल लगा मैडम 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 अरे लगता है कि अ यहां चलो भागो चलो भागो जल्दी देवी बनकर आपने हमें बचा लिया वरना हमारे बीबी बैच्चों का पता नहीं क्या होता है थैंक्स छोड़ो आप लोग कलाकार हो लोग आपको अपने दिल में बिठा कर पूजा करते हैं कला की डगर बहुत कठिन है कुछ को तरक् तो किसी को नहीं मिलती है और किसी को बुलंदी पर बिठा दिती है इतने अच्छे कलाकार होने के बावजूद भी पैसो के लालच में किसी ने तुम्हें अपने प्रचार में बुलाया तो बिना सोचे समझे चलेगे वो कौन है उनका बैगराउंड क्या है वो आगे क्या क चल करते हो हर एक बात पर डॉक्तर राजकुमार को आदर्श मान कर चलने वाले तुम लो फिर उनकी बातों को फॉलो क्यों नहीं करते है यह रुको मैं तुम्हें छोड़ देती हूँ कि मैडम आपने जो हैंड़ साट मागा था यह रहा आप लेट मीजिए हां ओके ठीक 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 है यह नो बेटा तुम भी लो बेटा इस यह वाली बनवा दीचे आप यह नहीं नहीं अरे भाई साब यह कितने का है पांस और पीका बहुत महेंगा है बेटा तुम्हें मैं यह गुडिया नहीं कोई दूसरी ले दूँगा एक बाध बोलाना कुछ और दिला दूगा चोटी मैं बड़ा हो जाओंगा ला तु तुझे यह गुडिया दिलाओंगा तु रो मता बेटा जिलो तैंक्यू आंटी यू वेलकम नहीं मैडम बच्ची ही तो है लेनी दीचे ना नहीं मैडम आज तो आप इसे दिला देंगी कल फिर यह किसी ऐसी चीज के लिए जित करेगी तो मैं दिल्वा नहीं पाऊंगा यह 500 रुपे की गुडिया मेरे एक हफते का राशन है मैडम प्लीज माफ कीजिए यह आप लेजिए चलो बिटा चलो चलो यहां से मैडम मैडम बिल पे कर दिया है एक कम महराज जी की जै हो महराज जी की जै हो इसे सिंकार की जै महराज और इस बर मैं ही सियम बनू और इलेक्शन जी तो ऐसा अशिरवाद दीजिए विजई भावर विजई भावर इस बर मैं ही सियम बनू कि इलेक्शन जी तूँ ऐसा आशिरवाद दीजिए हमारी पार्टी को वोट देना ज़े या दखना तुम लोग लीजिए कि अ कि आ यादसरोप्टी की यादसरोप्टी की इंस रोब्जिर्गी इंस.. कि यह खोपयों दॉट्प कि दोधर हुआ सब्सक्राइब है कि अज़ेश के प्फटों को दीजिए देखिए माजी आपका आश्रवास चाहिए आशिरवाद के साथ आपका वोट भी जाए माजी ये लीजिए देखिए देखिए पता कोल कर देखिए माजी आप तो आपको याद रहेगा ना वोट देने जरूर आ ना माजी ए लाओ मुझे दो ए एक मिनिट एक मिनिट अरे ये आपका ही घर है क्या समुद्र पार्टी को ही वोट दीजेगा ठीक है समुद्र पार्टी को वोट देना है समुद्र पार्टी को हाँ नेता जी हमारा वोट ही नहीं हमारे बॉस का वोट भी आपको मेलेगा अचा कोई बात नहीं कौन है आपके बॉस उधर देखिए सर तुम लोगों को कुछ समझाओ तो, वो समझ में नहीं आता है ना? मेरी प्रिये जनता, अगर हम आपको पान के पत्ते और फूलों के साथ आप लोगों को चुनाओ में वोट देने के लिए अमंत्रित कर रहे हैं, तो इसमें क्या हम लोग कोई गलती कर रहे हैं? अगर उसी पान के पत्ते को चबा कर थूख दू तो, तुझे कैसा लगेगा? ए सोन, हम अपने घर में बैटकर बहुत से भलाई के काम कर सकते हैं, लेकिन यहां की जनता, मैं इस जनता को बहुत पसंद करता हूँ, मैं राम हूँ, इसलिए दान कर रहा हूँ. तेरा नाम राम होने से, तू राम नहीं बनेगा, पैसे की ताकत दिखा कर, तू राम राज्य नहीं बना सकता. नमस्कात. अपनी जनता की दिल से सेवा करता. वेरी गुड, सारी बांटी सोना बाटा, अब तीवी बांट रहे हो, हमारे नायक में कितनी पावर है, यह तुम जानती तक नहीं हो, तुम्हें तो पता है ना, उतना ही काफी है, आफिसर, यह करनाटक है, यहां पर जहर से भरे हुए बहुत से जहरीले साप है, अगर तु से भी शुद्ध है, यहां की नारी, यह तु पहले जान ले, अरे बेटी, तुम ऐसे ही हल बना रही हो, मैं तेरे पिता समान हूँ, तु ना मेरा पिता बनना, ना मैं तेरी बेटी बनूंगी, पहले तु एक अच्छा नेता बन कर दिखा, फर्स्ट यू क्लियर तफील, मत मतलब, मतलब यहां से चला जा, नमस्कार कमिशन साहिबा, आए, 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 बहिन बुलाए दोस्तों को, हमसे बहुत प्यार होता है, थैंक्यू साहब, वोट किसको दोगे, नरसिमा को दूँगा, यह लोगों की जान बचाने वाली संजीवनी वहन है, तुम जैसे गंदे लोगों के, नीच काम के लिए नहीं, कियर आल दे दिंग्स, हलो, मैडम जी सुनिये, मैं यहां पर गरीब लोगों को खाना बाट रहा हूं, मुझे छोटे हो बड़े में कोई भेदभाव नहीं है, पेट भर के खाना खिलाते हैं, तो पुन्नी मिलता है, साल के तीन सो पैसर दिन तुम यही करते तो मैं मानती, कोई सुनता क्यों नहीं, यहां के दाल दालो न, तुम लोगों में थ जितागर खुद आत्मात्या कर रहे हो, वाह, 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 मैडम ने तो जादू ही कर दिया, सामान ये लोगों का दिल जेत के, शायद नेतागिरी में उतरने वाली है, तुमारा सीम बनने का कोई प्लैन है क्या, माइंड यो टंग, प्लैन स्कीम ये, तो जैसे थर्ड रड करते हैं, न्याई नीती धर्म, माई एजुकेशन, माइंड इट, जा, खड़े यासे, जा जा अपना अपना काम करो, चुना में कर रहे हैं, ब्रस्टाचारी लोगों की खुसखोरी को नाकामयाब बनाया जा रहा है, इन सब के पीछे जो हमारी नई इलेक्शन ओफिसर है, इंद्रा, इंद्रा, जर्दी, जैल खोलो, क्या हुआ भाई, वो हरमजादा, मुझसे कहता था कि ये दूंगा, वो दूंगा, लालज दे दे के मुझसे नजाने कौन-कौन से काम करवाए, लेकिन अब, मैं यहाँ बंद हूँ, और उसे सारे लोग शावाशी दे रहे ह हैं, सिर्क पंद्रा मिनिट के लिए, मुझे एक बार बाहर आने दो, अगर मैंने उसे बॉम से बांद कर उपर न पहुँचा दिया, तो मेरा नाम जगत नहीं, जगत? इसी वाहलेस से अलेट करवा देता हूँ, खोलो, खोलो, जल्दी खोलो, नहीं, खोलो, जल्दी खोलो वो जिस गाड़ी में चलती है, उस गाड़ी में बम, लगाने की हर तरह की तरकीब सभी लगा चुके हैं, यहां बैठ कर अपना बीपी मत बढ़ाओ, कुछ और भेंग कर सोचो तुम यह जो तुम लोग मेरे सामने सेलूट मारते हो, नमक मेरा खाते हो, और इज़त उसकी करते हो, तुम सब को मैं यहीं चूट कर दूँगा, है, मार दो, मार दो भाई, अगर आप कोई जीवन नहीं चाहिए, तो हमें भी नहीं चाहिए, वो पुराने पुराने रूल्स लग जाकर, सब लोगों को अंदर करती जा रही है, हम नमक हराम नहीं हैं भाई, हमने कोई बेमानी नहीं की है, अब हमें क्या करना है बताइए, यह मर्दान की अभी तक कहा थी, अचानक कहा से आ गई, मैंने जो कहा है, वो करो, यह रोगो, रोगो, जलो, जलो इधर चलो, चेक किया तुमने? हाँ सर चेक किया है, रेट बोड़ी ही है, जाने दो, कुछ मिला क्या उस नहीं मिला सर बंद करके नीचे आजाओ जगाद जगाद मुझे दो ये देखो ब्रेकिंग निउज में क्या आ रहा है पार्टियनों जो पैसा बेजने के अलग अलग तरीके अपनाए हैं उनके भेजे हुए ब्लैक मनी को पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया है इतनी बड़ी कामयाभी हासिल करने वाली हमारे करनाटक में होने वाले चौधुए इलेक्शन में पैसे बाटने के लिए हमारे नेता लोग बहार के स्टेट से काला धन मंगवा रहे हैं और अगर उनसे कोई पूछे तो वह कहते हैं कि इनसे हमारा कोई संबन नहीं है धोका दे दिया मुझे उन नोरों ने धोका दे हैं आज उने की मदद से मैं ये सब कर पा रही हूँ है जुड़ वोले है ये मेरे पैसे भी खा गये और मेरी पीट पर छुड़ा भी भोग दिया हां मेरा विश्वास कीजिए आपके घर में कुत्ता लाना है वो कौन सा कुत्ता लाना है वो मैंने पूचा था तबल गेम मै है नहीं वो खेल रही है तेरी दोप मेरे साथ धोका हो मेरे साथ धोका किया तुन्हें करिमिनल्स लोग जो तुम्हें पैसा देते हैं वो तो अच्छा ही होता है लेकिर उनकी मार आज पता चल गई न तुझे सस्पेंट या डिसमिस किया जाए तो डिपार्टमेंट बदनाम हो जाएगा लेकिन अगर तुखुद रिजाइन कर दे तो मरते दम तक आराम से खाना खा पाएगा लोगों को साउंड पॉलिशन पसंद नहीं लोगों ने क्या बोला सुनाई नहीं दिया तुम्हें पुलीस से दोस्ती भी अच्छी नहीं होती है दुश्मनी भी अच्छी नहीं होती वक्त आने पर तुझे पता चल जाएगा कि दोस्ती किसे कहते हैं और दुश्मनी किसे और उस दिन तुपश्टाएगी कि तुझे करनाटक के कमिशनर की पोस्ट क्यों मिली मैं तुझे ऐसी मौत मारूंगा कि अगली बार धर्ती पर जनम लेने से पहले तु दस बार सोचे तुझे छुडा नहीं पाएंगे चाय तु अच्छी तरह जानती है कि अंधी कोट को सबू चाहिए इनको ले जाकर तु गवाह बनाएगी क्या पुलिस की गवाही कोट नहीं मानती येस लेकिन चोड तो साक्षी होते है न उधर देख लुफ टु छु तू लोड उसे हो तक्राइएंगे थे विद्टनाद्स के अंधार थेख कर दोंड़ कर दो... जो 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 करेंगा जो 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 जिर मैं भी बाल झाल प्लीज हड़िये, हड़िये, प्लीज, प्लीज तेरे होते हुए यहां बंबलास क्यों हो रहे हैं तेरा नाम इंदरा है, अब तक तु यहां क्यों खड़ी है सुन इंदरा, अपना वक्त जाया मत कर तेरे दो सातियों को और उड़ाने वाला हूँ मैं नौ यहां जाकर बचाने उन्हें, कम आँ हाटिये लेक्स हाटिये प्लीज ताम, okay? कुण है कुण है रे तू तेरे सारे वफादार कुट्टे आग में जल रहे देख रही है ना नेताओं से दुश्मनी कितनी महेंगी पड़ती है पता चला तूने अपने आपको इस धर्ती का भगवान समझ रखा है ना लेकिन मैं राक्षास हूँ राक्षास क्या चाहिए तुझे मुझे तू चाहिए तू नियुकुक के पीछे किसी नक्सलवादी का हाथ है ऐसा लोगों का मानना है किसी नेता का भी हाथ हो सकता है ऐसा भी लोग कह रहे हैं तू कून है यह ऐन्डिया जानता है लेकिन मैं कौन हूँ वर्ल्ल जानता मेरे बारे में पता है तुझे पता है लेकिन किसके लिए और किसके कहने पर तू यह सब कर रहा है और श्चरी हो रहा है क्या हम हमेशा से एक ही थे बस लोगों के सामने एक दूसरे पर हवी होते थे आज तेरी मौत का कारण हम ही पांडो बनेंगे हाँ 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 हम तू एक औरत है अलेक्शन कमिषनर है तो हम लोग cares क्या तेरे चम्चे है हम सब लोगों की राजनिती खत्म करने की तुने शपद लिया क्या इतनी इसी बुलेट काफी है तुझे सुलाने के लिए लेकिन हम चुप क्यो है तुजे पता है एलेक्शन, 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 आप चुप चाफ हमारी बात सुन, हम पर जो भी इल्जाम लगाएं उन्हें सब खत्म करके, किसी को खबर किये बेनाई शहर छोड़कर चली जा, नहीं तो ऐसे ही लाशन गिरती रहेंगी अपने स्वार्थ के लिए, तुम लोग आम जनता की जान क्यों ले रहे हों? उनकी किस्मत है, इस देश में गरीब बनकर पैदा हुए हैं, इसलिए मरना उनका नसीब है हम एंजिनेरिंग या एंबिबियस करके राज्य की कामों में नहीं उतरे हैं लोगों को मार कर उनसे बदला लेकर उनकी शाओं पर चलकर अपना रास्ता बना कर हम यहां तक पहुचे हैं हाज जोडने से पब्लिक वोट देगी क्या? पागले जनता पता है, उसका वोट चाहिए तो डराना पड़ता है हरे हरे नोट दीखाकर वोट मांगेंगे तो कौन पागला में बोट नहीं देगा और फिर भी वोट नहीं दिया तो काटे ज़हें किसीने भी मुझे यह नहीं बोला कि यह सब नहीं चाहिए तुम बस अच्छा काम करो ऐसा किसी ने भी नहीं बोला है, कोई नहीं बोलता, कोई नहीं इस देश की जनता जो है ना माचिस की तरह है दिमाग से काम लें तो कभी भी जला सकते हैं, धुआ, धुआ उठेगा पबलिक बोले तो, जब पल के नीचे आने बाला कच्रा पत्थर धूल मिट्टी जैसे हैं अरे इसने चंपल समा रहा जी है, इसकी लाए गई पबलिक तो भिकारी है, भिकारी अरे भिकारी हम नहीं भिकारी क्यों है, रिपोर्ट बालता है क्या हुआ, सर वहां पर जो भी चल रहा है टीवी पर लाइब आरा है, यह जो भी चल रहा है वह सब टीवी में लाइब टेलिकास दो रहा है तो आप यहां तुमने अपनी सच्चाई कोदी बया कर दी अब मैं काम शुरू करूं करूंग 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 करंद झाल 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 बस्को चोर दाने खोब मारो बश OFF प्ल प्ल ao आज पता चला चप्पल की मार कैसी होती है भाईया वो चप्पल से मार रही है थोड़ी तो मुदद करो जिसका खुद का घर उजड़ गया हो तुसरे की क्या मदद करेगा भगवार हुआ है हुआ है या दुस्ट किया एक सब्सक्राणा अप्पलाओ गार पार्णा ये नहीं है झाइब दुस्ट म्दद करेंदेट्यच्ट ये थीर प्सुद्ट प्सुद प्सुद्ट प्सुद भाई भाई उख ग्सुद दॉ़ भाई बखभन जल्दी चला हो जल्दी चला हो अरे बागल होगी है के दोड़ को नहीं है जारी पे बागल अंदर आकर बैठ जल्दी जल्दी चला हो जल्दी चला है बेना चले कार का मजा ले रहा था मैं क्या बख्वाथ कर रहा है तु क्या हुआ है कार में ईंजन नहीं है बेना अंदर के लिए बागल रहा हुआ है कि उधर को बाइब में है यह थो अद्स एकल पर जिस कोड़े एंड, गुर एंड, इस दो एंड, नहीं उन्हें टूछएंगे। पर आप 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 आपिंगे। पब्लिक को भिकारी बोलता है और वही पात साल के बाद इस पब्लिक के तलवे चाटना आता है अधार भी अधार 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 जाड़ जा देने से हमारा समाज बदल जाएगा क्या जलाना है तो इन्हें नहीं अपने अंदर के स्वार्थ को जलाओ ये इतना रोश इतना गुस्सा आज तुम्हें आया है ना जब इन लोगों ने लात मारी थी तब कहां गया था इन सब की कर्टूते आज पता चली न तुम्हें इस बेंकों में नजाने कितने करोड़ों रुपे जमा करके रखे हैं और ये लोग ऐसे बूलते हैं जैसे इन्होंने बहुत महान काम किया है हमारे पैसों को क्यूं लूट रहे हो कभी आप लोगों ने पूचा है इन घुच्च्ट लोगों से ऐसे लोगों को अगर सबक सिखाना चाहते हो तो इने कभी वोट मत दो मेरा बेटा बड़ा होकर डॉक्तर बने इंजिनियर बने ऐसा सब सोचते हैं लेकिन ये कोई नहीं सोचता कि वो एक अच्छा पॉलिटीशन बनकर देश को सही रास्ते पर चला है ऐसा कभी सोचा है आप लोगों ले आज के दिन एक सामान या इनसान 30-42 की जमीन नहीं ले सकता और ये नेता लोग डी नोटिफिकेशन के नाम पर गरीबों की हजारों एकर जमीन चीन रहे हैं इलेक्शन में ये लोग लाखों करण रुपे खर्च करते हैं गरीबों पर खर्च करें तो कोई किसान आत्महत्या नहीं करेगा कोई भी इनसान कभी भूका नहीं सोएगा आपका वोट अन्यदान विद्यादान से भी बड़ा है इस बात को समझिए और हमारे करनाटक को ऐसे दरिंदे लोगों से बचाईए यह जो आंदोलन है वो आज के लिए नहीं हमारे आने वाली फ्यूचर के लिए है हमारे बच्चों के लिए है उनके भविश्य के लिए है हमारा करनाटक ऐसा सुन्दर राज्य बन जाए कि भारत के लिए ही नहीं पूरी दुनिया के लिए रोल मॉडल बन जाए आज से आपको किसे वोट करना है कैसे करना है यह सब आपकी मर्जी Think before you act Leadership is not a position It's an action जैहिन आपने अपने नाम की तरह ही काम कर दिखाया आपके सेवा से हमारे राज्यू को बहुत उधार हुआ है Thank you sir, thank you very much Thank you